एक आरटीआई सवाल, लेकिन कई जवाब। हैरान हो गए? हाँ, हम भी। क्विंट ने जनवरी दो हज़ार बीस में दिल्ली के मुख्य चुनाव अधिकारी से एक आसान सवाल पूछा था, कृपया दिल्ली की सभी सातों सीटों में दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में इस्तेमाल होने वाले vvpat slips को जांचने की अनुमति दें। लेकिन हमें दिल्ली के पांच जिला निर्वाचन अधिकारियों या कहें डीईओ से तीन अलग-अलग आरटीआई के जवाब मिले। पहले जवाब में ये लिखा था, vvpat slips को निपटा दिया गया है, मतलब नष्ट कर दिया गया है, इसलिए उन्हें देखने का कोई सवाल ही नहीं उठता। दूसरे जवाब में लिखा था, दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में इस्तेमाल की गई vvpat slips district warehouse में सील पड़ी है, लेकिन इस पर कोई सफाई नहीं दी गई कि हम उनका इंस्पेक्शन कर सकते हैं या नहीं। तीसरे जवाब में लिखा था, दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में इस्तेमाल किए गए vvpat slips के इंस्पेक्शन की अनुमति नहीं दी जा सकती है क्योंकि मामला कोर्ट में है। अब एक सवाल के हमें तीन जवाब क्यों मिले और सच्चाई क्या है, ये जानने से पहले फर्स्ट आरटीआई रिप्लाई पर गौर करते हैं, जो हमें अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार बीस को दिल्ली के ईस्ट डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर से मिला, जिसमें लिखा था कि तेईस सितंबर दो हज़ार उन्नीस के चुनाव आयोग की एक चिट्ठी के आदेश के मुताबिक vvpat slips खत्म कर दी गई हैं, जिसमें सभी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज से पेपर श्रेडिंग मशीन के जरिए vvpat slips खत्म करने के लिए कहा गया था। इस आरटीआई जवाब में दिल्ली के चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर द्वारा जारी किए गए एक लेटर भी शेयर किया, जिसमें सातों पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसीज को चुनाव आयोग के आदेश का पालन करने और vvpat slips नष्ट करने का आदेश दिया गया था। इसके आधार पर आठ फरवरी को द क्विंट ने ये पूछते हुए एक आर्टिकल पब्लिश किया कि ec को आम चुनाव की vvpat पर्चियां नष्ट करने की इतनी जल्दी क्यों थी। हमने चुनाव कानून उन्नीस सौ इकसठ के नियम चौरानवे बी को उठाया, जिसमें कहा गया है कि किसी भी चुनाव की vvpat slips को एक साल तक संभाल के रखा जाना चाहिए। लेकिन आरटीआई जवाब में पता चलता है कि दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव की vvpat slips को चार महीने के अंदर ही नष्ट कर दिया गया। यहाँ ये भी गौर कीजिए कि प्रिंटेड और इस्तेमाल की हुई vvpat slips वोटिंग प्रोसेस के दौरान संभवित छेड़छाड़ या हेरफेर का पता लगाने में अहम सबूत होती है।
इस मामले की गंभीरता को देखते हुए एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स ने द क्विंट के आर्टिकल के आधार पर फरवरी दो हज़ार बीस में सुप्रीम कोर्ट में एप्लीकेशन दाखिल कर दो निवेदन किए। पहला, चुनाव आयोग को पिछले एक साल में किसी भी चुनाव में जनरेट हुई vvpat slips को नष्ट नहीं करने और उन्हें नियम के मुताबिक कम से कम एक साल के लिए संभाल कर रखने का निर्देश दें। और दूसरा, चुनाव आयोग को दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव से संबंधित अन्य दस्तावेजों को रिटेन करने का आदेश दें। ये मामला अभी सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, लेकिन जैसा कि मैंने शुरुआत में ही कहा, हमें हमारे vvpat slips के इंस्पेक्शन की आरटीआई पर कई जवाब मिले। दिल्ली के सात संसदीय क्षेत्र में से पांच में से जवाब आए। पांच जवाब में से दो ने कहा कि इस्तेमाल हुई vvpat slips नष्ट हो गई थी, दो ने कहा कि वो गोदाम यानी कि वेयर हाउस में पड़ी है और एक ने कहा कि वो ये जानकारी शेयर नहीं कर सकते। लेकिन हमारे पास ec और दिल्ली सीईओ द्वारा लिखी चिट्ठी भी है, जिसमें साफ ये कहा गया है कि vvpat slips को नष्ट कर देना चाहिए, जिसका मतलब है कि दिल्ली के दो डीईओ ने चुनाव आयोग के आदेश का पालन नहीं किया। एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स के मेंबर जगदीप छोकर ने कहा कि सभी डीईओ की अलग-अलग कार्रवाई चुनाव प्रक्रिया के कुछ हिस्सों में निरंतरता की कमी का संकेत है। ये चीजें मतदाताओं के मन में चुनाव प्रक्रिया को लेकर संदेह पैदा कर सकती है। तो ये कुछ सवाल है जो हम चुनाव आयोग से पूछना चाहेंगे। इस्तेमाल हो चुकी vvpat slips हमारे चुनाव के लिए अहम है। उनका निपटारा कैसे किया गया, इसे लेकर एक बात क्यों नहीं है? कुछ चुनाव अधिकारी उन्हें स्टोर कर रखे हैं तो कुछ नष्ट। क्यों? क्या ये चुनाव आयोग के लिए चिंता का विषय नहीं है? कुछ चुनाव आयोग और दिल्ली के मुख्य चुनाव अधिकारी जानते हैं कि कुछ डीईओ ने vvpat slips को नष्ट करने के आदेश का पालन नहीं किया, कम से कम मार्च दो हज़ार बीस तक नहीं किया है, जब हमें आखिरी आरटीआई जवाब मिले। दिल्ली के कुछ डीईओ ने चुनाव आयोग के आदेश का पालन क्यों नहीं किया? क्या ये हमारी चुनाव प्रक्रिया की कार्य प्रणाली और अखंडता पर खराब असर नहीं डालता? हमारी आरटीआई केवल दिल्ली के पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी पर फोकस थे, लेकिन क्या दूसरे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज ने चुनाव आयोग के नियमों का पालन किया? क्या चुनाव आयोग को ये मालूम है? और हाँ, दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव के चार महीने के अंदर ही चुनाव आयोग ने vvpat slips को नष्ट करने का आदेश क्यों दिया, जबकि ये सीधा-सीधा कानून का उल्लंघन है?